अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, welcome to animalia dot pk. मैं हूं आपका वेट डॉक्टर फुरकान। आज हम बात करेंगे Medium Size Dog breeds के डाइट चार्ट के बारे में। Medium Size Dogs में ख़ास तौर पे Australian shepherd, basset hound, German pointer, Siberian husky, poodle. Medium size dog breeds में Australian shepherd, basset hound, German pointer, Siberian husky, poodle, bearded collie, cocker spaniel and chow chow breeds होती हैं। आपने इनको क्या-क्या डाइट देनी है, क्या आपने इसको फीड करवाना है, लेकिन किन-किन बातों का ख्याल करना है, ख़ास तौर पे उनकी एक्टिविटी चेक करनी है, क्योंकि जो Medium Size Dog breeds हैं वो कुछ एक्टिव होती हैं, कुछ नहीं होती, इसका ख्याल करें। इसके अलावा जीआईटी का प्रॉब्लम इनमें बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। अगर आप इनको ऐसी डाइट दे दें, ख़ास तौर पे फैट कंसंट्रेशन की ज़्यादा डाइट हो, उस टाइम इनको जीआईटी का प्रॉब्लम हो सकता है, लाइक डायरिया या वोमिटिंग हो सकती है। इसके अलावा इनको एलर्जी भी समटाइम हो सकती है, जो कि मोस्टली dogs को होती है अगर आप उसकी फूड का अच्छा ख्याल नहीं करते। हम डिटेल से डाइट चार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं, चले शुरू करते हैं। इनका वज़न होता है 35 टू 55 पाउंड्स, तकरीबन 15 से 25 किलोग्राम। कैलोरीज रिक्वायरमेंट होती है 600 से लेके 1300 कैलोरीज। हाइट होती है 18 से 22 इंच, जो कि जिनका वज़न 40 से 55 पाउंड है, और 16 से 18 इंच जिनका वेट 35 से 40 पाउंड है। फर्स्ट 35 टू 40 डेज़ के दरमियान में आपने अपने puppy को मदर मिल्क पे ही रखना है, क्योंकि माँ जैसा दूध कोई नहीं होता, उसमें पैसिव इम्यूनिटी भी होती है, आपका puppy उससे हेल्दी भी रहता है। अगर खुदा ना खास्ता मदर नहीं है, अगर किसी बिना पर मदर अपने puppy को दूध नहीं पिला रही, या फिर हो सकता है कि मदर की डेथ हो जाए, तो उस कंडीशन में आपने मिल्क रिप्लेसर इस्तेमाल करना है। पहले 25 दिन तो आप उसको 4 से 6 दफ़ा पिलाते रहें दूध, फिर 25 से लेके 45 दिन तक आपको 3 से 5 दफ़ा उसको दूध पिलाना है। 35 से 45 दिन तक अगर वो अपने मदर के साथ रहा है, 35 दिन के बाद जो भी ब्रीडर है या कोई भी इंसान उस puppy को किसी को दूसरे को देना चाहता है या फिर उसको खुराक को तब्दील करना चाहता है, तो इस प्रोसेस को हम वीनिंग कहते हैं। इस दरमियान में आप मिल्क रिप्लेसर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चिकन की यखनी इस्तेमाल कर सकते हैं, और बोनलेस चिकन आपने छोटी सी थोड़ी सी क्वांटिटी में इस्तेमाल करना है। Medium Size Dog breeds में सबसे ज़्यादा आपने उसका देखना है कि उसकी डाइजेस्टिबिलिटी अच्छी है या नहीं है। उसका हाजमा चेक करें कि उसका हाजमा बेहतर रहे। अगर खुदा ना खास्ता अगर आप कोई ऐसी चीज़ दे देते हैं या ज़्यादा दे देते हैं, उसकी वजह से उसको डायरिया लग सकता है।
पैंतालीस से तीन महीने के दरमियान में आपने चिकन की यखनी, बोनलेस चिकन या सिरेलैक देते रहना है। ये पैंतालीस दिन से लेके दो महीने के दरमियान में आप ये चीज़ें दे दें। दो महीने के बाद आप उसको अंडा बॉयल करके दे सकते हैं, लेकिन दो दिन के बाद अंडे की आपने सफ़ेदी देनी है, जर्दी नहीं देनी। या फिर दो महीने के बाद आप उसको राइस बॉयल करके भी दे सकते हैं, लेकिन दो दिन छोड़ के फिर आपने देखना है और देखना है कि उसका जो स्टोमिक है, मैदा है, वो ख़राब ना हो। अगर ख़राब हो रहा है तो आपने इसको राइस नहीं देने। इस दरमियान में तीन से चार दफ़ा उसको खाना देना है। चिकन की यखनी तीन से छः महीने के दरमियान चिकन की यखनी और चावल आपने उसको लगातार देते रहना है। अंडा भी दे सकते हैं एक दिन छोड़ के। इसके अलावा आप उसको सब्ज़ी दे सकते हैं। सब्ज़ी में आप गाजर, पालक, आलू या फिर आप कद्दू दे सकते हैं। ऑयल सोर्स में अगर आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो फ़िश ऑयल दे दें या फिर ऑलिव ऑयल दे दें और साथ में प्रोबायोटिक्स दे दें। मैंने आपको शुरू में बताया कि आपने इसके हाजमे का ख्याल करना है, तो इसलिए प्रोबायोटिक्स इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। प्रोबायोटिक्स एक फैकल्टेटिव बैक्टीरिया होते हैं जो कि इसके मैदे की हाजमे को अच्छा बनाने के लिए, उसके डाइजेशन को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। प्रोबायोटिक्स में वैसे दही भी आ जाती है या बाहर से आप एक्सटर्नल सोर्स इस्तेमाल कर लें, लाइक आप पाउडर वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पाकिस्तान में मौजूद हैं। इवन के इंडिया वगैरह में भी मैंने अमेज़ोन से देखा था, वहाँ पर अवेलेबल हैं। नेक्स्ट आ जाता है कि आपका puppy छः से बारह महीने के दरमियान हो गया। वैसे Medium Size Dog ब्रीड्स में जो पपीज़ अडल्ट स्टेज में तकरीबन बारह महीने तक पहुंच जाते हैं। इस दरमियान में अगर आप होममेड फूड दे रहे हैं तो आप चिकन की यखनी और साथ में बीफ लीवर इस्तेमाल कर लें, लेकिन देखें कि आपका पेट बीफ लीवर को हज़म कर सकता हो। इस दरमियान में इसकी जो टोटल कैलोरीज़ होती हैं वो 650 कैलोरीज़ की इसको ज़रूरत होती है। तो आपने चिकन या बीफ या कोई भी ऐसा सोर्स जो कि आपके पेट को ज़्यादा प्रोटीन दे सकता हो वो आपने ज़्यादा इस्तेमाल करना है। वो बेशक चिकन है, बेशक बीफ है, मटन है या फिर फ़िश है, या आपने ज़्यादा इस्तेमाल करना है। रॉ एग इस्तेमाल कर लें, लेकिन एक दिन छोड़ के। वेजिटेबल्स में पीस इस्तेमाल कर लें, आ, मतलब मटर इस्तेमाल कर लें, ये भी एक प्रोटीन का सोर्स है बहुत अच्छा। सौ ग्राम दें उसको अंदर तकरीबन साठ से अस्सी कैलोरीज मौजूद होती हैं। हाजमे को बेहतर बनाने के लिए अगर आप ब्राउन राइस इस्तेमाल करें जिसमें सौ ग्राम, जिसमें कैलोरीज़ होती हैं एक सौ बीस कैलोरीज़। कोकोनट ऑयल या ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर लें। इस दरमियान में आपने इसको दो से तीन दफ़ा फीड करवाना है। बारह से अठारह महीने के दरमियान आप अपने पेट को डीपली मुशाहिदा करें कि उसमें कोई मसला तो नहीं है।
मुशाहिदा तो आपने हमेशा ही करना है, लेकिन इस दरमियान में आपका पेट काफ़ी चीज़ों से, काफ़ी सूरत हाल से गुजरता है। वो बाहर वॉक भी करने जाता है, उसका खाना पीना काफ़ी हद तक तब्दील भी होता है, उसकी एक्टिवनेस भी ज़्यादा होती है। और इस दरमियान में अगर आपकी फ़ीमेल है तो फ़ीमेल एक दफ़ा शायद हीट पर आ भी चुकी हो और दूसरी हीट पर आने के लिए तैयार हो। मेल है तो वो अडल्ट की तरफ आ रहे होते हैं, तो इस वजह से आपने देखना है कि उसको किसी चीज़ से एलर्जी ना हो, बेशक वो डस्ट है, इन्वायरमेंटल है या किसी भी खाने पीने की वजह से है, वो देखें। प्रोटीन की एलर्जी देखें कि वो चिकन को, बीफ को, मटन को अच्छी तरीके से डाइजेस्ट कर पा रहा है या नहीं। अगर वो प्रोटीन से उसको एलर्जी है, वो चिकन की प्रोटीन हो सकती है, तो चिकन बंद कर दें, बीफ या मटन इस्तेमाल करें। डाइजेस्टिव इशू देखें कि उसका हाजमा बेहतर है या नहीं है। बारह से अठारह महीने के दरमियान आप प्रोटीन में चिकन, बीफ, मटन, लिवर या एग या पीस इस्तेमाल कर सकते हैं। वेजिटेबल सोर्स में आप कद्दू, आलू, गाजर या फिर आप पालक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कैल्शियम सोर्स में कैल्शियम पाउडर, एगशेल, सप्लीमेंट्स में आप tablet Centrum, pet calcium, vitamin E या विटामिन ए डी थ्री ई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने पहले किसी वीडियो में आपको नहीं बताया था। विटामिन ए डी थ्री बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन डी थ्री जो है वो आपके पेट के हड्डियों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये आप अपने पेट को दें या आपको ईज़िली किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा, या आप अपने वेट से कंसल्ट करें कि आपके पेट को देना चाहिए या नहीं। इसके अलावा ऑयल सोर्स इस्तेमाल कर लें, कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल या फिर फ़िश ऑयल। ये पूरे के पूरे डाइट प्लान में आपने कुछ चीज़ों का ख्याल यही करना है कि आप अपने पेट का मुशाहिदा ज़रूर किया करें, उसकी वॉक भी नॉर्मल रखें, उसको एलर्जी देखें, उसका खाना पीना इस तरीके से रखें कि वो नॉर्मल डाइट लेकर बिल्कुल हेल्दी रहे। आपने ज़्यादा ओवर फीड भी नहीं करवाना, क्योंकि ये इनका जो स्टोमिक होता है वो इतना बड़ा नहीं होता, तो आपने थोड़ा थोड़ा करके बेशक दे दें। बारह से अठारह महीने के दरमियान आप उसको एक दफ़ा भी फीड करवा सकते हैं, लेकिन इनका जो चलना फिरना है वो ज़्यादा होता है, ये एक्टिव होते हैं ज़्यादा, तो आप बेशक दो टाइम फीड करवाएं, कोई मसले की बात नहीं है।
मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप अपने dog को क्या फीड करवाते हैं, ताकि दूसरे लोग भी इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकें कि क्या क्या dog को दिया जा सकता है, क्या नहीं। और एक्सपीरियंस से ही इंसान सीखता है, तो इसलिए आप अपना एक्सपीरियंस मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट में, और आप मुझसे इंस्टाग्राम पर भी राब्ता कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको pet health से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। खुदा हाफिज़।